रमज़ान के महीने में बाल सुखाने का एक हिजाबी को अपने बालों में हेयर ड्रायर का बारे में बताने का क्या मतलब है? कहीं से भी कोई आप चीज़ रिलेट कर पा रहे हो? या तो भाई ये धीरे धीरे मकसद है इनका कि धीरे धीरे करके ये हिजाब को दुपट्टे पे ले आई है, दुपट्टे पे से अब बिल्कुल ही गायब करने वाली है। मतलब कोई तो हद होती है यार, कुछ तो हद होती है। क्या मतलब है इसका? <laughs> अब तो मौसम इतने अच्छे तरीके से बदल गया है और तुम तो सिर्फ कैमरे के सामने दुपट्टा लेती हो और तुम्हारे घर में और कोई है भी नहीं, तो आप उसको जो है ना वैसे ही टॉवल से झाड़ कर भी उसको खुद ब खुद भी कुदरती भी सूखने दे सकती हो ना, लेकिन नहीं, अब तुम ड्रायर चलाकर भी दिखाओगी। Really? Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली मेरी video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। और इतना ही नहीं है, चालू अप्पी का दिमाग कहाँ तक चल रहा है और कितना डीप वो सोच रही हैं और क्या बताने की कोशिश कर रही हैं, वो भी हम इस पॉडकास्ट में आपको बताएंगे, तो बने रहिए हमारे इस पॉडकास्ट के साथ। देखो, ओपनिंग ली इन्होंने इस वाले व्लॉग की। हाय फ्रेंड्स, जैसे भी ये जिस तरह से भी लेती हैं और क्या फुर्ती के साथ भाई इन्होंने ओपनिंग ली है। कहीं भी किसी भी एंगल से आपको लग रहा है कि इनकी तबीयत ख़राब है या इनको कोई प्रॉब्लम है या कुछ भी प्रॉब्लम है, लेकिन ये तो व्लॉग करते टाइम तो इनको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जब इसी सूट में पहनकर और भाई के यहाँ पे रोज़ा तैयार करने के लिए गए थे तो ओ my God, कितना मुंह लटकाया हुआ था, बोल भी नहीं पा रही थी बेचारी के मुंह जो ना वो हिल भी नहीं पा रहा था, मतलब शब्द नहीं निकल रहे थे। क्या था ये नौटंकी कहीं की। पूरी रात तो ये जागते हैं, प्लॉटिंग प्लानिंग करते रहते हैं, अब क्या करेंगे, अगले दिन क्या शूट करेंगे, क्या नहीं करेंगे, स्टोरी बनाना, ये करना, मतलब कमाने कमाने के चक्कर में, कोई इबादत के चक्कर में थोड़े ना जागते हैं, पूरी रात जागते हैं। पूरी रात जागने का क्या ही मकसद, मकसद रह गया है भाई। जब आप पूरी रात पानी खाना पीना तो खा ही सकते हो ना, मुंह में कुछ ना कुछ डाल सकते हो, तो ऐसे जागने का और ऐसी एक तरीके से अगर मेरे जो, जो भी नॉन मुस्लिम व्यूवर्स हैं उनको बताऊं, ऐसी तपस्या का क्या मतलब जिसमें तपस्या ना हो सके, समझ गए ना। कोई चीज़ अगर आपको टॉलरेट करनी पड़ रही है तो, तो ही उसका फल मिलता है ना, तो ही तो समझ में आता है कि हाँ आपने देखो टॉलरेट कर रहे हो, बर्दाश्त कर रहे हो। बर्दाश्त करने का मतलब होता है दिन में, यानी कि जब दिन में रोज़ा होता है और आपको हर पल ये ख्याल रहता है आपका रोज़ा है, आपको खाना नहीं है, आपका रोज़ा है, आपको गलत सोचना नहीं है, आपका रोज़ा है, आपको गलत बोलना नहीं है, आपका रोज़ा है, आपको गलत सुनना नहीं है, आपका रोज़ा है, आपको गलत देखना नहीं है। तो हर एक चीज़ का रोज़ा होता है अपने हर चीज़ से बचाव करना, शिद्दत के इबादत करना और अपने अल्लाह के और ज़्यादा करीब जाना, ये है रमज़ान का मतलब। और हाँ, दिखावा तो बिल्कुल भी नहीं करना, जो कि ये भर भर के दिखावा करते हैं। कोई चीज़ लाए वो दिखाया, कोई चीज़ कर रहे हैं वो दिखाया, कोई चीज़ इनको मिली वो दिखाया, कोई गिफ्ट आया तो दिखाया, किसी ने किसी को किसी के लिए कुछ किया तो दिखाया, घर में क्या नया काम किया वो दिखाया।
माना कि व्लॉगिंग दिखावे का ही काम है, यानी कि दिखावे से ही आपकी व्लॉगिंग चलती है। तो किसने कहा है कि ये काम आपको रमज़ान में करना ही करना है? भाई आप लोगों ने इतना कमाया है, अगर एक महीना आप रमज़ान नहीं भी, रमज़ान में अगर आप नहीं भी व्लॉगिंग करेंगे और सिर्फ रमज़ान जो है पूरी ईमानदारी से पक्के सच्चे मुसलमान बन के सिर्फ इबादत पर फोकस करेंगे, कैमरे को एक तरफ रख कर, तो ज़्यादा अच्छी इबादत आपकी कबूल होगी, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए और आप अल्लाह के करीब जा पाएंगे। ना ही झूठ दिखाना पड़ेगा, ना ही फेक करना पड़ेगा, ना ही आपको दिखावा करना पड़ेगा और गुनाह से भी बचेंगे। भाई इतना तो कमाए है कि आप एक महीना आराम से गुजार सकते हैं, क्या दिक्कत है। ये तो उनके लिए बात है जो डेली कमाने के लिए घर से निकलते हैं रमज़ान की हालत में और डेली कमाकर रमज़ान के इफ्तार से थोड़ी देर पहले आते हैं कमाकर, और उस जो कमाई होती है उससे फिर वो चीज़ें ख़रीदी जाती हैं जिससे कि अपने घर में वो चीज़ें तैयार होती हैं, फिर उन चीज़ों से इफ्तारी बनाई जाती है और फिर वो रोज़ा खोला जाता है। उन, उनके लिए तो समझ में भी आता है, आप जैसे लोगों के लिए क्या दिक्कत है। तो हम जो है नमाज़ पढ़कर नीचे जा रहे हैं और फ़नी भी सैलून चले गए हैं। अब ये बात बताऊं आपको, सैलून तो बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। ये कहते हैं कि अगर आपको शेविंग भी करनी है तो आपको 10 बजे से पहले पहले शेविंग कर लेनी चाहिए, यानी कि शेविंग करना भी नहीं आया है, उससे रोज़ा मकरूह हो जाता है। जिनको पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि ये जो ना जैसे शेविंग शेप में करानी हो या कटिंग करानी हो या कुछ भी कराना हो, ये सारी चीज़ें जो है ना आपको सुबह मॉर्निंग में 10 बजे से पहले पहले ही कर लेनी चाहिए, यानी कि रमज़ान की हालत में नहीं करना या फिर रोज़ा खुल जाए उसके बाद चले जाए। तो एक बात बताइए, रमज़ान खोलने के बाद भी तो ये लोग जा सकते हैं ना सैलून, सैलून तो उनका खुला रहता है, सैलून तो उनके भाई के जाने माने दोस्त का है। जब वो रमज़ान खोल कर वहाँ पर मेकअप कराने के लिए मैडम जा सकती हैं, जनाब भी वहाँ पर रेडी होने जा सकते हैं, तो भाई फ़नी भाई क्यों नहीं जा सकते। हाँ वो बात अलग है कि उनके सैलून में जाकर ना जाकर किसी और के सैलून में जा रहे हों और वो रात शाम को बंद हो जाता हो तो बात अलग है। लेकिन फिर भी मैं मुद्दे पर आती हूँ कि रमज़ान की हालत में सैलून नहीं जाना चाहिए। अभी हम देखते हैं कि इफ्तार का क्या करना है, क्योंकि डब्बा की तबीयत ठीक नहीं है, वो थोड़ा सा भी लेटी हुई है। एक तरफ तो ये कह रहे हैं भाई कि यहाँ पे हमें रमज़ान खोलने के लिए जाना है, दूसरी तरफ यहाँ पे दो प्लेट लगाई हुई इन्होंने दिखाई जिसमें केले रखे हैं, सेब कटे हुए रखे हैं और अंगूर रखे हैं, पकौड़े रखे हुए हैं और दो तीन चीज़ें और रखी हुई हैं, गुलगुले भी रखे हुए हैं। तो मुझे एक बात बताइए, फिर ये किसके लिए आए हैं? क्योंकि ये तो पूरा ख़ानदान, यानी कि पूरा का पूरा जो ख़ानदान था वो भाई के यहाँ पे नज़र आया था। फिर चाहे इनका जो केयर टेकर है वो हो, चाहे फिर वो एक एक्स्ट्रा लड़का था जिसके बारे में कोई भी इंट्रोड्यूस नहीं कराया, कोई नया लड़का है वो हो, चाहे फिर वो कोई और हो। तो जब सारे लोग वहाँ पे थे तो ये किसके लिए ला के रखा है, ताकि बाद में जब भूख लगे <laughs> इफ्तार करने के बाद, क्योंकि ये तो सारी रात जागते हैं तो कुछ भूख लगेगी तो फिर खा लेंगे। तो ये जब नीचे प्रिपरेशन हो रही होगी तो ये दो प्लेट ला के इसलिए रख लिए गए हैं। कट्टू अगले सीन में दिखा दिया ना कि आज है भाई भाभी के यहाँ पे इफ्तार, हम वहीं पर ही जा रहे हैं। और देखो कितनी भोली बन के बैठी है, ओहो बिल्कुल मुस्कुराने रही जैसे कितनी तकलीफ़ में बैठी है।
पता है ये कुछ ना कुछ इंडिकेशन है, ये किसी ना किसी का क्या इंडिकेशन है, पॉडकास्ट को एंड तक सुनिएगा, हम बता देंगे और हम क्लियर भी करेंगे इस चीज़ के लिए, क्योंकि ये आजकल आपको क्या क्या इंडिकेशन दे रही है। अब फनी भाई लेकर आए हैं चाय, ये लो अफ्तार के बाद की तुम्हारी चाय। तो कहती है मैडम, कहती है प्रिंसेस है ना, इसके नीचे सॉसर भी होना चाहिए। अच्छा तुमने कभी सॉसर के साथ कभी <laughs> चाय पी है क्या, ये दिखाई है कभी? हमेशा मग में ही चाय भर भर के पीती आ रही हो ना, अब तुम्हें अचानक सॉसर भी चाहिए, वाह। तो फ्रेंड सुन लो कान खोल के, फ्रेंड्स नहीं फ्रेंड, हम सारे काम ख़त्म करके हम आ गए हैं खाना खाने के लिए घर से बाहर, क्योंकि दो दिन से घर से बाहर आपने नोटिस किया होगा तो दो दिन के जो व्लॉग थे उसमें घर से बाहर खाना खाने के लिए नहीं आए थे ना, क्योंकि घर पे ही खाना पड़ रहा था। तो चलो भाई आज तबीयत भी ख़राब थी, अम्मी के यहाँ तो खाना बनेगा ही नहीं, वो सारे लोग भी बाहर ही चले जाएंगे कहीं ना कहीं खाने के लिए, भाभी लोग के लिए भी बाहर ही चले जाएंगे क्योंकि उनके घर में भी नहीं बनेगा, क्योंकि इनकी तबीयत ख़राब है तो किसी के यहाँ भी खाना नहीं बना होगा। भाई दो लोग हो तुम, दो लोगों के लिए नीचे से खाना नहीं आ सकता था, या तुम लोग नीचे जाके खाना नहीं खा सकते थे, पर नहीं, तुम्हें कंटेंट शूट करना था, तुम्हें बाहर का खाना खाना खा के दिखाना था, तुम्हें रमज़ान में भी मौका चाहिए था कि आप बाहर जाओ रेस्टोरेंट में खाओ और फिर उसको कंटेंट बनाकर शूट करो। और आज डब्बा का कुछ करने का मन नहीं था, तो ये पार्टी मेरी तरफ से है, और इसको भी जो ये शूट कर रहा है, शूट कर रहा है वो जो घर का ध्यान रखता है, जो घर में खाना पीना भी बनाता है और शायद साफ सफाई और बर्तन भी धोते हुए देखा था हमने उसको। ये पार्टी देंगे फनी भाई। फनी भाई रियली तुम्हारी जेब में उतने पैसे हैं या मैडम के ही फ़ोन से तुम्हें उसकी पेमेंट करनी है? कैसा लग रहा है तुम्हें? तो कहता है बहुत अच्छा लग रहा है भाई, कैमरा शूट हो रहा है, व्लॉगिंग हो रही है, तो वो कोई झूठ थोड़ी ना बोलेगा या फिर वो सच थोड़ी ना बता देगा इस चीज़ के लिए। तो कहते हैं कि हाँ भाई माँ बाप की तो याद आती ही है। फिर नान से पूछता है तुम्हें माँ बाप की याद आती है? नान से पूछता है तो नान कहता है हाँ यहीं पर ही रहते हैं, अम्मी भी यहीं पर ही रहती है। सही बात है, तो याद कहाँ से आएगी यार, पापा को याद करते हुए कभी दिखाया नहीं है, कॉल करते हुए कभी दिखाया नहीं है। तो फिर कहती है डब्बा कहती है तुम्हें, तो कहता रोने का बहाना बना के कहते हैं, मतलब वो इमोजी लगा के और उसमें साउंड डाल के ए, वो कहता है कि हमने तुम्हें यहाँ पे कैद करके रख लिया। यस एग्जैक्टली, आज तुमने अपने मुंह से सही उगला है। फिर कहता है यस मेरी जान इनके हाथों में कैद है और ये सब कट जाएगा व्लॉग में। तो कहती है नहीं कटेगा, और देखो नहीं कटेगा तो नहीं काटा। और भी बहुत कुछ बकवास करी होगी, हो सकता है वो काट भी दी हो। बारह बजे ब्रेड ढूंढ रहे हैं, मतलब ये लोग खा पी के बाहर से बारह बजे लौट रहे हैं। देख लिया इनका खाने पीने का रहने सहने का ढंग जो है, रमज़ानों में जो टाइम इबादत का होता है वो ये बाहर घूम फिर के निकाल रहे हैं, क्योंकि डॉटर खाला को खानी है ब्रेड सहरी में, तो इसलिए ये बारह बजे ब्रेड ढूंढते फिर रहे हैं। वाह, मतलब सारा ठीकरा जो है ना घूमने फिरने का वो डॉटर खाला के नाम पे ठोक दो। कहती है आज थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, कल की अनबॉक्सिंग के बाद ये सारा का सारा सामान ऐसे ही फैला हुआ है। मैं एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, प्लीज़ चेक कीजिए। मतलब इसने जो दो दिन पहले व्लॉग अपलोड किया था जिसमें सामान खोल खोल के दिखा रही थी कि कहाँ से क्या सामान आया है, तो इस सामान को इसको दे देंगे, इस सामान को इसको दे देंगे। वो इसने एग्जैक्टली वैसा का वैसे छोड़ रखा है, दोनों कारपेट पे यहाँ से लेके वहाँ तक पूरे घर में सामान फैला हुआ है। इसको इतनी फुर्सत नहीं है कि मैं कम से कम इस सामान को हटा दूँ, तो इसका मतलब झाड़ू भी नहीं लगाई होगी, पोछा भी नहीं लगाया होगा। जब सामान ही नहीं हटाया तो झाड़ू पोछा लगाने का तो मतलब ही नहीं उठता है। अब समझ में आया इनको नमाज रूम बनाने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि ये घर को ही साफ़ सुथरा नहीं रखते हैं। तो इन्होंने सोचा कि कोई एक छोटा सा कॉर्नर ऐसा बना देते हैं, एटलीस्ट जो साफ़ सुथरा रहेगा तो वहाँ नमाज़ अदा हो जाया करेगी। अगर आप अपने घर को साफ़ सुथरा रखेंगे तो आपको अलग से नमाज़ रूम बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर के किसी भी कोने में आप नमाज़ अदा कर सकते हैं। अब ये लोग इतने बेशरम हो गए हैं, पहले जहाँ नमाज़ बिछाते हुए उठाते हुए दिखाते थे, अब नमाज़ पढ़ते हुए भी दिखाते हैं। इवन आप कलाम पाक पढ़ रहे हैं तो कलाम पाक को वो जो जिसमें जो रहल होती है, रहल उसको बोलते हैं, जो एक बॉक्स होता है चिटकनी वाला जिसके अंदर कुरान शरीफ रखा हुआ होता है, उसको भी खोलते बंद होते हुए दिखाते हैं। उंगली रख के पढ़ते हुए भी दिखा दो भाई, और क्या है, और क्या क्या ही दिखाओगे, आपको शर्म आनी चाहिए। जबकि मैं हर बार यही कहती हूँ, जो इबादत होती है ना वो बंदे और अल्लाह के बीच में होती है, उसको दिखावे की मोहताज नहीं होती है। क्यों उसको शूट करते हो, क्यों दिखाते हो दूसरों को? क्या आप खुद पे खुद पे ट्रस्ट नहीं है क्या? या मतलब सिर्फ अल्लाह के और आपके बीच में आपको दूसरों को दिखाने की भी ज़रूरत है क्या? जो नमाज दुपट्टा आया है उसको ओढ़ के कह रही है, पता है घर में ये सबसे अच्छी चीज़ है कि आप व्लॉग बनाओ या घर में कुछ खाना पीना कुछ भी बनाओ तो बार बार मेरा दुपट्टा खिसकता रहता है। और फ़नी भी कहते हैं तुम्हारा दुपट्टा पीछे जा रहा है, तुम्हारा दुपट्टा पीछे जा रहा है। लेकिन ये बहुत अच्छी चीज़ है, इससे ना बार बार करना भी नहीं होता, उसको सकाना भी नहीं होता, और ये बड़े आराम से इससे आप शूट भी कर सकते हो और सब चीज़ मुझे बहुत कंफर्टेबल लग रहा है ये। तो पहन के रखो ना, मना किसने किया है। कहती है आधी बार तो हमारी क्लिप बेकार हो जाती है क्योंकि कुछ अच्छा बोल चुके होते हैं, लेकिन वो फिर वो बाद में मैंने कहा ना रीटेक रीटेक रीप्ले रीप्ले सब ऐसे कर करके चेक करते हैं, और इसीलिए सब कुछ नकली होता है इनके व्लॉग में, कुछ असली नहीं होता। यानी कि जो अचानक से हो गई चीज़ें रिकॉर्ड हो जाती हैं, बस वही असली होती हैं। अगर किसी चीज़ को बार बार रीटेक करके टेक वन टेक टू करके दोबारा से रिपीट की जाए, वो नकली ही होती हैं। वापस आने के बाद जब भाई के घर बैठी हुई थी तो कैसी उदास सी बैठी हुई थी, मुंह लटका के, ओ जैसे बिल्कुल बोला नहीं जा रहा, ओ जैसे बिल्कुल अभी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। और अब कितनी पकड़ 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 कर रही है, ऐसे कर लो वैसे कर लो, मेरा मुंह ऐसे गोल मटोल लग रहा है। ये इसलिए कह रही है ताकि कोई देख कर ना कहे, तो उससे पहले मैं खुद ही कह दूँ कि हाँ मेरा मुँह इसमें कितना गोल मटोल लग रहा है। <laughs> आ गया वो पॉइंट। फ्रेंड, हमने थोड़ी देर के लिए काम रोक दिया क्योंकि डब्बा को काम करते करते आ गया है उल्टी जैसा। और देखो एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए। ये देखो तबीयत ख़राब है तो यहाँ ट्रेडमिल के ऊपर लेटना ज़रूरी था। अरे भाई जाते अपने बेड पर लेट जाते, थोड़ा सा रिलैक्स करते। कहते क्या हो गया, कहते तबीयत ख़राब हो गई है, शायद ज़्यादा खाना खा लेने की वजह से हुआ। बाहर जो होटल में खा कर आई है ना उल्टा सीधा, इतना तेलम तेल, इतना तला भुना खा के पता चल ही गया था भाई के और भाभी के व्लॉग से कि क्या क्या खा कर आई है। पहले तो इतना तला भुना वो चिकन के जो बॉट और ये सारी चीज़ें बनाई थी, फिर वो उनके रोल्स बनाए थे, फिर वो पकौड़े बनाए थे, फिर ये ब्रेड रोल मैडम ने बनाए थे और फिर वो पता नहीं और अगड़म सगड़म इनके यहाँ क्या क्या सामान बनता है, फ्रूट्स वगैरह सब। चलो फ्रूट तो एक नॉर्मल हो गया। इतना सब खाने के बावजूद भी मैडम बाहर से खाकर आई है खाना, तो वो तबीयत ख़राब नहीं होगी तो क्या होगा। लेकिन ये एक ही चीज़ नहीं है कि सिर्फ तबीयत ख़राब करने का एक ही बहाना है। ये बहाना जो है ना, ये मैडम पिछले दो व्लॉग से जो है ना आपको गुमराह भी करिए, वही वाली कहावत है, बताना भी नहीं आता Chupana bhi nahi aata, मतलब बता भी रही है और छुपा भी रही है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं डायरेक्ट जो है इंडिकेशन दे रही है, जिससे कि जो मेरी ऑडियंस है वो सोचने पर मजबूर हो जाए और मुझे जो है ना इस तरह की इंगेजिंग मिले। ये सरासर इनकी प्री प्लानिंग है, इस तरह की इंगेजिंग मिले और लोग जो है इस तरह के माशाल्लाह मुबारक हो, कॉन्ग्रेचुलेशन, आर यू एक्सपेक्टिंग, are मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं और आप प्रेग्नेंट हैं, आपको जो है दिन हो गए हैं, आप ये हो गया है। क्योंकि इससे पहले भी इन्होंने, आपने देखा होगा व्लॉग में, तो इन्होंने ये कहा था कि पिछले यही दिन थे जब हमारे साथ ऐसा हो गया था, इस बार हम ध्यान रखेंगे। तो ये लाइन पहला एक पॉइंट था। दूसरा पॉइंट बार बार कह रही है मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। तीसरा पॉइंट अब ये उल्टियों की बात कर रही है कि मेरे को उल्टी जैसा हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो ये सारी चीज़ों को घुमा फिरा के जो ना ये ऑडियंस को एंगेज करने का सब एक तरीका है और उनको यही तरीका है कि एकदम डायरेक्ट बता भी नहीं रही है और हंड्रेड परसेंट छुपा भी नहीं रही है, जिससे कि वो अंदाजे से खुद लगा लें, ताकि जब वो बोलें तो वो ये कहें कि हमने जाने अनजाने आपको इंडिकेशंस दिए थे। क्योंकि फिर वही वाली बात है ना, वैसे तो उनको मेरे अपने मेरे अपने मेरे अपने कहती है ऑडियंस को, फिर उसी ऑडियंस से सारी चीज़ें छुपा कर रखती है। जैसे कि भाभी के टाइम पे लोगों ने कहा था कि अगर तुम्हारे अपने लोग हैं तो अपने लोगों से चीज़ों को छुपाते क्यों, ये क्यों कहते हो कि नज़र लग जाएगी, तीन महीने तक बच्चे को क्यों छुपा के रखा था, क्या वो तुम्हारे अपने नज़र लगा रहे थे, क्या तुम परिवार नहीं समझते? तो बस मैडम ने सेफ गेम खेल रही है। तो भाई मुझे तो अभी एक किसी भी एंगल से ऐसा कुछ नहीं लग रहा है कि कुछ भी एंगल से ऐसा है, क्योंकि मैं आपको पुख्ता सबूत दूंगी, लेकिन आपको नेक्स्ट पॉडकास्ट में पुख्ता सबूत दूंगी। और प्लीज़ नेक्स्ट पॉडकास्ट को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैं आपको ऐसे सबूत दूंगी जिस पे आप बिलीव करेंगे कि रियली में ऐसा है भी या नहीं भी है। होगा तो भी प्रूफ दूंगी, नहीं है तो भी प्रूफ दूंगी, लेकिन प्रूफ ज़रूर दूंगी। तो पॉडकास्ट के एंड तक बने रहिएगा और नेक्स्ट पॉडकास्ट बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। इसको मैं यहीं एंड करती हूँ क्योंकि बहुत सारे पॉइंट हैं, हमें और भी पॉइंट लेने हैं, तो उसके लिए मैं नेक्स्ट बनाऊंगी। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट पॉडकास्ट में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।